जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। आप लोग फटाफट क्लास में आ जाएं, क्लास स्टार्ट हो चुकी है जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल और Uttar Pradesh police assistant operator, head operator और रेडियो ऑपरेटर के लिए हिंदी के बेहतरीन प्रैक्टिस सेट की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें क्लास नंबर ग्यारह है। इससे पहले मैंने क्लास टेन तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा मित्र। तो चलिए आज की इस बेहतरीन प्रैक्टिस सेट की शुरुआत करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले सभी मित्र से एक छोटे से रिक्वेस्ट है कि एक बार मिलकर क्लास को शेयर कर दो ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सके, उन्हें भी इस क्लास का लाभ मिल सके। तो चलिए मित्र आज की इस बेहतरीन प्रैक्टिस सेट की शुरुआत करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रख देते हैं। चलिए मित्रों, फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, निम्न में कौन सी एक पुस्तक मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है? आपसे पूछ रहा है कि कौन सी पुस्तक जो है ये मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित नहीं है। तीन पुस्तक जो है ये मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है, एक नहीं है, वह कौन सी नहीं है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर क्या होगा। देखो मित्र, जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करो क्योंकि टाइम वेस्ट करना बिल्कुल भी मकसद नहीं है। तो याद रखना, कायाकल्प जो है ये मुंशी प्रेमचंद जी का है, बिल्कुल है। रंगभूमि जो है ये मुंशी प्रेमचंद जी का है, बिल्कुल है। प्रेमाश्रय जो है ये किसका है? प्रेमाक्षय जो है ये किसका है? मुंशी प्रेमचंद जी का है। लेकिन बात करें जय पराजय की, तो जय पराजय जो है ये मुंशी प्रेमचंद जी का बिल्कुल भी नहीं है। तब ये किसका है? याद रखना, जय पराजय जो है ये किसकी रचना है? उपेंद्र नाथ अश्क जी की। किसकी है मित्र? उपेंद्र नाथ अश्क जी की है जय पराजय। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा, क्योंकि आपसे इसमें पूछा गया था कि कौन सी पुस्तक है जो मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा नहीं लिखित है। तो जय पराजय जो है ये मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा नहीं लिखित है, ये उपेंद्र नाथ अयस्क जी द्वारा लिखित है। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर टू आपसे क्या पूछ रहा है, अंधेरी नगरी का अर्थ है। अंधेरी नगरी का क्या अर्थ है? क्वेश्चन नंबर टू का बता देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू का सभी मित्र जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करें। तो याद रखना, अंधेरी नगरी का अर्थ जो है मित्र ये अन्याय की जगह को कहा जाता है अंधेरी नगरी। Right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन, जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं कि अंधेरी नगरी का अर्थ होता है अन्याय की जगह, बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे क्या पूछ रहा है, हम दोनों शांतिपूर्वक पढ़ते हैं। हम दोनों शांतिपूर्वक पढ़ते हैं, इस वाक्य में पूर्वक शब्द कौन सा संबंध बोधक है?
हम दोनों शांतिपूर्वक पढ़ते हैं। इस वाक्य में पूर्वक जो है ये कौन सा संबंध बोधक है? क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट हो जाएगा मौलिक संबंध बोधक। बिल्कुल सही बता रहे हैं, जो भी मित्र बता रहे हैं मौलिक संबंध बोधक बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या होगा? सभी मित्र जल्दी जल्दी आंसर दें। जो सर्वनाम संज्ञा शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें कहते हैं। जो सर्वनाम संज्ञा शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर फोर का बता देंगे, राइट आंसर क्या होगा? देखो मित्र, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जो सर्वनाम सब संज्ञा शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें क्या कहते हैं? बिल्कुल सही बता रहे हैं, संयुक्त सर्वनाम कहा जाता है। क्या कहते हैं मित्र? संयुक्त सर्वनाम कहा जाता है जो सर्वनाम संज्ञा शब्दों के मेल से बनते हैं। राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त सर्वनाम, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका राइट आंसर बताना है क्या होगा। वाक्य में प्रयुक्त शब्दों में परस्पर सामंजस्य को कहते हैं। वाक्य में प्रयुक्त शब्दों में परस्पर सामंजस्य को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर फाइव को बता देंगे, राइट आंसर क्या होगा? तो याद रखना क्या कहा जाता है, परस्पर सामंजस्य को क्या कहते हैं? बिल्कुल सही, अन्वय कहा जाता है, अन्वय कहा जाता है। और याद रखना मित्र, अन्वय का क्या अर्थ होता है? अन्वय उसे कहते हैं, यानी कहा जाए शब्दों का सार्थ, सार्थक क्रम, या कहा जाए शब्दों का तर्कपूर्ण क्रम को क्या कहते हैं? तो अन्वय कहते हैं। तो बिल्कुल सही बता रहे हो, यानी शब्दों का तर्कपूर्ण, तर्कपूर्ण क्रम जो है ये क्या कहलाता है? शब्दों के परस्पर सामंजस्य को क्या कहते हैं? अन्वय कहते हैं। और अन्वय का क्या अर्थ होता है? शब्दों का सार्थक क्रम या शब्दों का तर्कपूर्ण क्रम। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसका राइट आंसर बताना है। कुल और कुल शब्द युग्म के सही अर्थ भेद का चयन करें। कुल और कुल का क्या अर्थ होगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स का बता देंगे, राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा, कुल का अर्थ होता है वंश, जबकि कुल का होता है किनारा। तो right answer option number B के साथ जाएगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। कुल का अर्थ होता है वंश, जबकि कुल का क्या होता है? किनारा। तो right answer option number B बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है, हिम तरंगिणी किसका काव्य संग्रह है? हिम तरंगिणी जो है ये किसका काव्य संग्रह है? क्वेश्चन नंबर सेवन का बताएंगे, राइट आंसर क्या होगा?
तो याद रखना हिमतरंगिणी जो है ये किसका है? माखनलाल चतुर्वेदी जी का। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र, जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर एट, इसका राइट आंसर बताना है। किसी की कही बात को स्पष्ट करने के लिए वाक्य के अंत में किस चिन्ह का उपयोग करते हैं? किसी की कही गई बात को स्पष्ट करने के लिए वाक्य के अंत में किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? फटाफट बता देंगे मित्र क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, किसी बात को स्पष्ट करने के लिए हम क्या करते हैं? रेखांकन करते हैं। तो क्या हो जाएगा? Right answer option number C यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन, जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर नाइन, इसका राइट आंसर बताना है। उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्दों में तद्भव शब्द है। अब आपसे पूछ रहा है इसमें कौन सा शब्द है जो तद्भव है। फटाफट आंसर देने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या होगा? तद्भव पूछ रहा है तो याद रखना अटारी जो है ये कैसा शब्द है मित्र? तद्भव शब्द है। अटारी जो है ये कैसा शब्द है? तद्भव शब्द है। इसका तत्सम क्या होगा? तो अट्टालिका होता है। क्या होता है मित्र? अट्टालिका जो है इसका क्या होता है? तत्सम होता है। इसका तद्भव जो है अटारी होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ये में है। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे क्या पूछ रहा है? जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी कौन सी है? जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर टेन का बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी जो है ये ग्राम है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ग्राम बिल्कुल सही हो जाएगा। वर्णमाला में स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है? यहाँ कितनी होना चाहिए था, टाइपिंग मिस्टेक है। वर्णमाला में स्पर्श व्यंजनों की संख्या जो है ये कितनी है? ऑप्शन आपके सामने यहाँ लिखे गए हैं, फटाफट बता देंगे। पच्चीस, तीस या बीस या पैंतीस। वर्णमाला में स्पर्श व्यंजनों की संख्या जो है ये कितनी है? पच्चीस है, बिल्कुल सही बता रहे हो। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। का वर्ग से पा वर्ग तक सभी वर्ण जो है ये क्या होते हैं? क्या होते हैं मित्र? स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं का वर्ग और का वर्ग से पा वर्ग तक। ठीक है मित्र, राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। ए आई का उच्चारण स्थल कौन सा है? ए और आई का उच्चारण स्थल जो है ये कौन सा है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर क्या होगा।
सभी मित्र जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करें। तो याद रखना ए और ऐ का उच्चारण स्थान जो है ये कंठ तालव्य होता है। क्या होता है मित्र? कंठ तालव्य होता है ए ऐ का उच्चारण स्थान। जब आपसे पूछेगा ओ और आओ का उच्चारण स्थान क्या होता है, तब आप कहेंगे कंठोष्ठ होता है। क्या होता है मित्र? कंठोष्ठ होता है ओ और आओ का उच्चारण स्थान, जबकि ए और ऐ का उच्चारण स्थान जो है ये कंठ तालव्य होता है। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर तेरह है, इसका राइट आंसर बताना है कौन सा शब्द ऐहिक शब्द का विलोम है। ऐहिक शब्द का विलोम आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा पारलौकिक। ऐहिक का विलोम या विरुद्धार्थी जो है ये पारलौकिक होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपसे क्या पूछ रहा है, पुस्तक बाजार में महंगी थी इसलिए पुस्तकालय से ले ली, वाक्य का सही विकल्प चुने। यानी ये वाक्य जो लिखा गया है ये कैसा वाक्य है, विधानवाचक वाक्य है या सरल वाक्य है या मिश्र वाक्य है या संयुक्त वाक्य है। फटाफट बता देंगे मित्र क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या होगा। पुस्तक बाजार में महंगी थी इसलिए पुस्तकालय से ले ली, ये कैसा वाक्य है, मिश्र वाक्य है। Right answer option number C के साथ जाएगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इसका राइट आंसर बताओ। वाक्य में उचित विराम चिन्ह लगाइए, उसने एम ए बी एड पास किया। उचित विराम चिन्ह लगाकर बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है ये बिल्कुल परफेक्ट है। फटाफट आंसर देने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा, तो एम ए, फिर उसके बाद में अल्प विराम लगेगा, उसके बाद में बी एड क्या हो जाएगा। Right answer option number B यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, एम ए बी एड जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सोलह, सत्रह, और ये भी शायद गद्यांश का ही है, इसको भी स्किप कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने है। तीन तीन क्वेश्चन को मैंने स्किप कर दिया है मित्र, क्योंकि वो क्या था, गद्यांश था, तो गद्यांश को हम स्किप कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपसे क्या पूछ रहा है, इसका राइट आंसर बताना है। आधुनिक आर्य भाषा का काल कब से कब तक है? आधुनिक आर्य भाषा का काल कब से कब तक का है? फटाफट बता दो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा। देखो मित्र, जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं क्लास आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दो। और जो भी प्यारे भाई बहन, जो भी मित्र हमारे साथ नए हैं, वह चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि क्लास की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो उन्नीस का जो राइट आंसर हो जाएगा एक हज़ार ईस्वी से अब तक, राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने घी खिचड़ी होना इस कहावत का अर्थ है। घी खिचड़ी होना इस कहावत का उचित अर्थ जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा खूब घुलना मिलना, right answer option number C के साथ जाएगा। जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने है, निम्न में कौन सा वर्ण स्वर है? चार वर्ण आपके सामने लिख दिए गए हैं, इसमें पूछ रहा है कौन सा वर्ण जो है ये स्वर है। फटाफट आंसर देने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या होगा? तो आए जो है ये क्या है? स्वर है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने निम्न में कौन विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है? निम्न में कौन विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता दो मित्र क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट आंसर क्या होगा? तो विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है आपसे पूछ रहा है। निर्देशक भी होता है, लागू भी होता है, विवरण भी होता है, लेकिन उपदेशक जो है ये कोई विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उपदेशक जो है ये कोई विराम चिन्ह नहीं है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने जो शब्द किसी दूसरी भाषा से स्वीकार कर लिए गए हैं उन शब्दों को क्या कहते हैं? जो शब्द किसी दूसरी भाषा से स्वीकार किए गए हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? फटाफट बता देंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर क्या होगा? तो उन्हें हम क्या कहते हैं? विदेशज कहते हैं या कहा जाए आगत कहते हैं। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। विदेशज शब्द या कहा जाए आगत शब्द, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रत्याशा शब्द में उपसर्ग है। प्रत्याशा शब्द में उपसर्ग आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का बताएंगे राइट आंसर क्या होगा? तो प्रत्याशा शब्द में उपसर्ग जो है ये प्रति है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपसे क्या पूछ रहा है, कौन सा शब्द है जो स्त्रीलिंग है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा परिषद जो है ये स्त्रीलिंग है। बाकी जो है ये पुल्लिंग के अंतर्गत आते हैं, लेकिन परिषद जो है ये स्त्रीलिंग है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। तो हम कह सकते हैं कि काम का नाम बताने वाले को हम क्रिया कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपसे क्या पूछ रहा है? आज धन फिर खाली स्थान दिया गया है, कोई नहीं पूछता। रिक्त स्थान में क्या फिल करें ताकि यह वाक्य जो है ये पूर्ण हो जाए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा, आज धन के बिना कोई नहीं पूछता। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। आज धन फिर खाली स्थान में क्या फिल होगा, के बिना कोई नहीं पूछता। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। हंस का पर्यायवाची नहीं है।
हंस का पर्यायवाची नहीं है की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का बताएँगे राइट आंसर क्या होगा। कलकंठ भी होता है, मराल भी होता है, मानसोक भी होता है, लेकिन ये जो है ये हंस का पर्यायवाची बिल्कुल भी नहीं है। बाकी ये तीनों जो है ये हंस के पर्यायवाची हैं, लेकिन ये जो नहीं है यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने शेर का पर्यायवाची है। शेर का पर्यायवाची आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का बताएँगे राइट आंसर क्या होगा। तो हम कह सकते हैं कि शेर का पर्यायवाची जो है ये सारंग है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके सामने है, सृष्टि का विलोम शब्द है। सृष्टि का विलोम या कहे विरुद्धार्थी या विपरार्थक जो है ये कौन सा शब्द है। क्वेश्चन नंबर तीस का सभी मित्र जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करें। तो याद रखना सृष्टि का विलोम जो है ये प्रलय होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपसे क्या पूछ रहा है, वह समयकालीन बेला जब पशुधन वन से चरकर लौटता है के लिए एक शब्द होगा। यानी उस समय को क्या कहते हैं जब पशुधन वन से चरकर अपने कहा जाए गौशाला लौटते हैं, उसे क्या कहा जाता है। फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, वह समयकालीन बेला जब पशुधन वन से चरकर लौटता है तो उसे गोधूल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने युद्ध करने का इच्छुक के लिए एक शब्द बताओ। यानी आपसे पूछ रहा है युद्ध करने का इच्छुक जो है उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहते हैं। जो युद्ध करने की इच्छा रखता हो उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहते हैं, युयुत्सु कहते हैं। बिल्कुल सही है, युयुत्सु कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री यानी क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपके सामने, पिता ने पुत्र के प्रमाण का उत्तर खाली स्थान में दिया, रिक्त स्थान भरो। यानी आपसे पूछ रहा है पिता ने पुत्र के प्रणाम का उत्तर किसमें दिया, फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना पिता जो आशीर्वाद देगा पुत्र को तो स्नेहा आशीष देगा। Right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर चौंतीस, इसका राइट आंसर बताना है क्या हो जाएगा। उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा, मानव हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा, में रस बताइए।
ये जो पंक्ति लिखी गई है इसमें कौन सा रस नहीं था? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या होगा। उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा, मानव हवा के जोड़ से सोता हुआ सागर जगा। इसमें कहा जाए तो रौद्र रस हो जाएगा। क्या होगा मित्र? रौद्र रस होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस आपसे क्या पूछ रहा है? तुलसीदास ने कहा है कि विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि जो है ये नष्ट हो जाती है या भ्रष्ट हो जाती है, वाक्य को पहचाने। यानी यह वाक्य जो है ये कैसा वाक्य है? साधारण वाक्य है, सरल वाक्य है, संयुक्त है या मिश्र है? वाक्य आपके सामने लिखा गया है। तुलसीदास ने कहा है कि विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि जो है ये नष्ट हो जाती है। तो एक ऐसा वाक्य है, बिल्कुल सही बता रहे हैं, मिश्र वाक्य है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपसे क्या पूछ रहा है? कौन सा वाक्य जो है ये बिल्कुल परफेक्ट है? कौन सा वाक्य जो है ये बिल्कुल शुद्ध है? क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना रामचरितमानस एक धार्मिक ग्रंथ है, जबकि रामचरितमानस जो है एक में ही रहेगा, अलग-अलग बिल्कुल नहीं होगा। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यही कि रामचरितमानस एक धार्मिक ग्रंथ है, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियाला में अलंकार बताइए। मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियाला, इसमें कहा जाए मित्र तो माँ वर्ण की आवृत्ति हुई है, तो जाहिर सी बात है कि इसमें अनुप्रास अलंकार होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। शिल्पगत आधार पर दोहे का उल्टा छंद है। शिल्पगत आधार पर दोहे का उल्टा छंद जो होता है बिल्कुल सही सोरठा होता है मित्र। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनतालीस है। विकल्पों में से उस शब्द का बहुवचन, किस शब्द का बहुवचन रचनाएं हैं? यानी आपसे पूछ रहा है रचनाएं जो है ये किस शब्द का बहुवचन है, रचनाएं का एक वचन आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर उनतालीस का। तो हम कह सकते हैं कि रचना का बहुवचन जो है ये रचनाएं हैं। Right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर चालीस है, फांस किसकी रचना है? फांस जो है ये किसकी रचना है?
फटाफट बता देंगे मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी मित्र बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। फांस जो है ये संजीव जी की रचना है। Right answer option number B यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं फांस जो है ये संजीव जी की है, बिल्कुल सही हो जाएगा। तो मित्र ये रही आंसर की। आपको इसकी पीडीएफ हमारे Telegram channel exam guruji by arvind sir पर मिल जाएगी। सेम जैसे चैनल का अपने नेम है ऐसे टेलीग्राम पर सर्च कर लेना है और ज्वाइन हो जाना है, वहीं आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। या आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े हैं वहाँ भी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो मित्र यहाँ मैंने सैंतीस क्वेश्चन को अच्छे ढंग से कंप्लीट कर लिया है। सैंतीस क्वेश्चन में आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। आज की क्लास जो है आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि आपके फीडबैक का मुझे इंतज़ार रहता है। तो मित्र आज की इस क्लास में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।